चलिए दुस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को तो आज दुस्तों आज की वीडियो में हम लोग समास पढ़ने वाले हैं समास काफी सालों कहते हैं सर समास पूरा डिटेल में बताना है तो समास की आज इस वीडियो में मैं आपको जितनी भी चीजें होती हैं इंपॉर् यानि कि इसका जो साब्दिक अर्थ होता है छोटा रूप समास का जो साब्दिक अर्थ होता है अर्थात जब दो या दो से अधिक सब्दों से मिलकर जो नया और छोटा सब्द बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं समास कहते हैं दूसरे सब्दों में हम लोग इसको कह सकते हो जहां पर कम से कम सब्दों में अधिक अधिक अर्थ को प्रकट किया जाए वहाँ पर समास होता है जिसे समास और संधी में कभी-कभी अंतर पूछा याता है, समास और संधी में अंतर होता है, इसके लगा यहां पर यह पूर्टन जिण एँपर्ड़ाइस को ध्यान दिखतिा पढ़ियेगा, कि संस्कृत जर्मन तथा बहुत सी भारतिय भासाओं में समास का बहुत प्रियोग किया जाता है समास रजना में दो पद होते हैं पहले पद को हम लोग पूरुपद कहते हैं और दूसरे पद को हम लोग उत्तरपद कहते हैं और आपके जितने भी परिभास आया है ना इसी पूरुपद और उत्तरपद के इर्द गिर्द होंगी अभी जब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और इन दोनों सब्दों से जो नया सब्द बनता है उसको हम लोग समस्थपद बोलते हैं इन तरह की चीज़ए होती है पूरुपद उत्तरपद और आपका समस्थपद ये तीन तरह की चीज़ए होती है एक समस विगः harus भी होता है सबकों में और ह्याक्व हम तो सबको जानेंगे अव्याई भाव समास क्या होता है, तत्पृत समास क्या होता है, कर्मधारे समास क्या होता है, दुएक समास क्या होता है, दुएंदर समास क्या होता है, बहुवरी क्या होता है, सब कुछ एक एक पॉइंट हम लोग यहां पर जानते हुए चलेंगे, तो यहां पर सबसे पहले हम चलेंगे अव्य भाव समास की तरफ अब देखो यहां पर एक तो यह छे चीजे हो गई और कभी कभी आपके पेपर पुछा आता है यह बहुत इंपॉर्डर है बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं बहुत सारे किताबों में आपको यह देखने में मिल होते हैं अब हम बात करेंगे दूस्तों सबसे पहले समास यानि कि अव्य भाव समास के बारे में कि अव्य भाव समास आपका क्या होता है अगर हम बात करते हैं अव्य भाव समास के बारे में तो याद रखना इसकी परिभासा क्या है कि इसमें पहला पद यानि की प्रथम हमने बताया की समास फिग्रा में दो पद होते है जैसे राजपुत्र चांचे समझो राजपुत्र अभी राज पूट्र तो राज का पुत्र तो यहां पर प्राथ में प्रत्र पद योछाइब idea की Robent रहता है कि इसका लिंग वचन कारक कोई प्रभावना पड़े समझ में आ रहा है जैसे दूसरे सब्दमें को कह सकते हैं कि यदि एक सब्द की पुनरावरित्ति हो और डोनों सब्द मिलकर अव्य की तरह प्रियोग हो वहाँ पर अव्य भौसमास होता है यानि कि एक सब्द की पुनराबृत्ती हो दिनो दिन दिन आपने सुना है ना प्रति दिन इसके लावा उसी को हम लोग अव्यवास हमास कहते हैं और संस्कृत में जो उपसर्ग होता है उपसर्ग युगत्पद भी आपका अव्यवास हमास माने जाते हैं आप देखो कुछ छोगे लेटेशंस आपको एक्जांपल के बार सम्मझ में आ जाएगा जैसे कि यहां पर यथा-सक्ति सारी किसारे यहां पर आपको इंपौर्टन और आपकी पेपर में यह घ्जांपल कई आपकी पूछे गया तो यह अच्छे से सारा देख लिजेगा जैसे आपका यथा सक्टी तो हमेंसा कभी आपके अभ्यवसमास पहले लगते हैं कि यथा सक्टी इसका शमास है पूरा समस्ट है इसका समास विग्रा करेंगे तो सक्टी की अनुसार तो यहाँ पर सक्टी देखो एक और प्रधान भी है तो यहाँ पर यह जो है इसको हम लोग किसी भी चीज में ब्दल मिन सकते हैं सक्थि पुरुष के लिए भी यानि कि लिंग में इसका परिवर्तन नहीं हो तो यह यथा सक्थि आपका अव्यवासमास का उधारण है एसी तरह इसका क्या होता है इसके लावा यथा नियम है यथा नियम किया है आपका नियम के नुसार तो यथा वाले जितने सब्स होते हैं वे अपके आपके के तरे के नहीं होते हैं प्रति वर्वर्त यसार और वर्स यादि ने नेकि लेकर इसको शमास विग्रह में कई आपके पेपर में समास विग्रह भी पूछा जाता है इसी तरह का यä था साध्य Falls यहा पर अपनी परवासा में आपके छी बताया सा ना की यह ची सब्द committed पुर्णरावित्य हो और दोनों सब्सक्राइब कर अव्याद की अवाज के साथ यहाँ पर भी आवरित्य हुई है घर घर तो दोनों सब्सक्राइब प्रतेग घर हो जाएगा इसका समास विग्रा ये भी आपका अव्य भाव समास का उधारण है इसी तरह रातो रात यानी कि रात ही रात में हो जाएगा आमरण यानि कि मृत्यों तक तो यहाँ पर आ लग गया है तो आपके यह भी अव्यवाव समास का उधार्ड हो गया इसे दोस्तों आपका यथा काम है यथा काम देखो यथा लग गया न और इच्छानुसार इसको बोलते हैं यह समास विगरा है और यह भी आपका किसका अव आपके वेवर आया है निर्भय यानि कि बिना भय के यह भी अव्यवाव समास के उधार्ड है निर्विवाद निर्विकार और प्रतिपल निर्विवाद का उतलो होता है विना विवाद के निर्विकार का मतलो होता है विना विकार के प्रतिपल का मतलो होता हर पल तो यह स मोश्ट इंपॉर्टन ने कई बार आपके पेपर में आचुका है कि भर पेट इसको समास विग्रा करेंगे पेट बहर कर हो जाएगा तो यह भी आपका अवेवह समास का उज़ार होता है और हाथ हो हाथ की अगरम बात करते हैं तो हाथ यानि की हाथ ही हाथ में तो यह भी यहां पर जितने भी हो सकते जितने आपके paper में लगातार आपके बारा पूछे गए हैं मैंने आपके यहां पर सारे रख दी हैं यह आपके exam की दिर्ष से यह सारे के सारे बहुत ज्यादा important है clear है तो यहां पर यह सारे के सारे आप PDF दे दूंगा PDF तयार कर लिजेगा आपको बाद में कोई दिक्कत ही नहीं होगी अगला देखो point यहां पर अगला point आपका है तत्पुरुष समास सबसे ज्यादा paper में पूछा जाने वला यह समास होता है पहले इसकी परिभासा जानेंगे कि इस समास में दूसरा पद क्या होता आपका प्रधान होता है और यहां कारक से जुड़ा समास होता है देखो तत्पुरु समास के अगर हम बात करते हैं तो एक चीज़ सिंपल समझो इसको sort में आप ऐसे समझ सकते हो कि तत्पुरु समास में ऐसा समझो कि जो दूसरा वाला पद होता है वो प्रधान होता है दो पद होते है प्रथम पद उत्तर पद गारक लोब होता है तो बूसरा समास कैए तो इसे तत्पुरु समास की प्रधाथ होता है उसके क्या हो सकती है आयोब आपको तयार होगा तो इसके अलावा यहाँ पर कुछ एक्जामपल दिये गए जो कि आपके पेपर में कई बार पूछे जा चुके हैं जैसे देश भक्ती तो देखे यहाँ पर जो के लिए है तो यहाँ पर के लिए आपका छुपा हुआ है सराहात को देखे सराहत में सरसे आहात यह भी आपका तत्पूरस हमास का उधार हो गया सम में देखे यहाँ पर के लिए संप्रदान तत्पूरस होगा राजा का पुत्र तो राजा का पुत्र क्या हो जाएगा इसके लावा तुलसी दोरा कृत यानि कि तुलसी दास कृत हो जाएगा राजा का महल देखो राजा का महल राज महल ये भी आपका क्या हो जाएगा तत्पृत समास का उधार है राजा का कुमार यानि कि राज कुमार को बोलते हैं राजा का कुमार राजा का कुमार मतलब होता है राजा का बेटा समझ सकते हो तो यह जो राजगद्दी पर बैठने वाला होता है तो इसको राजा का कुमार बोलते है तो यह होगी यह भी आपका तत्प्रोष समास का उजारण है इसके लाव आपका धर्म का ग्रंथ यानि कि यह भी देखो य कर्म-धार्य समास, दो समास पढ़ लिए हो ना, कर्म-धार्य समास में सिर्फ इसका एक उधार याद रखो कि कि इससका समास का उत्तरप्त प्राद होता है अब कि ने हमास का उत्तरपत प्रण था लेकिन यहाँ पर डिफ्रेंश क्या है यहाँ है समस्ञा है यादि कि धोनों आपके पद होते हैं क्या बोलते हैं तो पहला प Cat चरड यानि कि चरड कमल कमल के समान चरड तो चरड को कमल के समान बताया गया है तो यहाँ पर देखिए उपमे और उपमान से मिलके बना हुआ है और नहीं बना हुआ है यह हो गया इसके लावा नील गगन नीला है जो गगन देखो गगन की विसेस्ता गगन आपका विसेस्त की विसिस्ता नीला से बताई जा रही है तो विसेसर और विसेसर से मिलके बना है ना नीला है जो गगन तो सबसे आसान यह होता है इसी तरह चंद्रमुख तो चंद्र जैसा मुख देखो उपमे उपमान तो मुख की विसिस्ता बताई जा रही है या मुख को बताई जा रहा ह तो यह भी आपका चंद्रमुक भी आपका करम्दाय समातक हो जाएगा तो दो चीज़ा बिसेसार बिसेसार से मिलके बनता है तो यह दो चीज़ार है Shadok पीतांबर, पीत है जो अंबर यानि कि अंबर की भी सिस्ता बता रहा है कि वो पीला है, पीत है महात्मा, महान है जो आत्मा आत्मा की बारे में बता जा रहा है कि वो महान है लाल है जो मड़ी, लाल मड़ी इससे अलावा आपका महान है महान है जो देव महादेव तो महादेव के बारे में बोल जाया है तो यह भी आपका क्या होता है करम धरजास होता है और देः लता देह रूपी लता लता यह भी आपका करम धरा ग्याएं कोई डाउट है किसी को इसको पूछना है गयों सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि पहला जो पद होता है उत्तर पद जो प्रथम पद होता है वह संख्या वाचक विशेशड़ होता है यानि कि यहाँ पर पूरो पर संख्या वाचक होता है, कभी-कभी उत्तर प्रद्वी संख्या वाचक होता है, देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे किताब आपको नहीं मिले हैं, कि कभी-कभी आपको उत्तर प्रद्वी आपका संख्या वाचक देखता हूँ मिल जाएगा, और इसके लावा यहाँ पर इस समास से प्रिव के संख्या किसी समुह को दर्साती है अर्थात किसी अर्थ को नहीं हमें से याद रखिएगा किसी समुह को दर्साएगी अभी मैं आपको एक एक्जाम्पल ऐसा दूँगा, जो देखने में शंख्या वाचक होगा, लेकिन वो कर्मधारे नहीं, वो दिल समास नहीं होगा, वो आपका बहुबरी में चला जाएगा, तो यह चीछी याद रखेगा, कि पहला पर संख्या वाचक होता है, और जो संख् मिलके दोपहर बनता है यानि कि आपका गुड़ आफ्टर रोण होता है छो तो टिर्लोड द्रिंटो का समुा पGood afternoon निमिक्ट के वेडि等 का समुद्ग ट्रि लोग तीनी के ते लोग का समाहार विर लोक हर्द लोग कंग昨n सवब्दों का सवब्लक पंटलों होता है इसके रावा पंसेरी मतलब क्यों होता है it was यह बहुत इंपॉर्टन लोग यह वह सबस सबसे का अर्थ क्या होता है साथ सवप्दों में आपक़ सतस ही तो सफसाई का मतलब होता है साथ सव पदों का समू इसके लावा चौगुनी यानि कि चार गुनी तो यह हो गए आपका दुएक समास क्लियर है दोस्तो आसे भी को दुएक समास क्लियर है आगे क्यों बढ़ा जाए अब बढ़ते हैं हम लोग अगले समास की ओर तो अगला समास देखिए आपका यहाँ पर क्या कह रहा है दुएंद समास अब दुएंद समास देखो क्या है दुएंद समास लगी रहा है पढ़ने से लए दुएंद यानि कि दुएंद समास में क्या होता है दोनों पद आपके समास होते है यानि कि परधान होते है यानि कि इसमें हमेशा होता है कि दोनों पद आपके क्या होता है प्रधान होते हैं दोनों पद आपके क्या होते हैं दूसरे के विलोम होते हैं लेकिन यह हमेशा नहीं होता है यानि कि दोनों जो होते हैं दूसरे के विलोम होते हैं लेकिन यह चीज हमेशा नहीं होती है और इसका समा तो जल और वॉयू देखो दोनों आपके प्रदान हैं लेकिन यहां पर क्या जल और वायू में अगर देखा ध्या हुदू द लिए, हवाड़ा है यह दूसरे विदूम है और यह लगा था है लगवा हुद है पाप और पुन a यह दोसरे की विदूम है और यहां पर दोनों नारी, नर नारी हो गया, तो सब में देखिए एक बीच में आपका योजक चिन लगा हुआ, नदी नाले हो गया, अमेर गरीब हो गया, देश्ट विदेश हो गया, गुड और दोस हो गया, तो बताइए दोस्तों क्या आपको इसमें कोई भी डाउट है, क्या आपको आपको इसमास में कोई भी बताब का प्रधान नहीं होता है, और यहां पर कह रहा हुँ है, जब दो पद मिलकर tisरे पद बनते हैं, यानि कि दोनों पद प्रधान होते हैं, और दोनों प्रधान मिल करके किसी तीसरे पद की और इंडिके intelligents करतें और इसका करने वाला है, वाला है जो जिसका जिसकी जिसके वह आ दी आते हैं वह बहुवरी समास होता है आप देखो जैसे इसका समास विग्रा करोगे तो उसमें वाला सब्द मिलेगा है सब्द मिलेगा जो सब्द मिलेगा जिसका सब्द मिलेगा जिसकी सब्द मिलेगा और वह सब्द मिलेगा स्ट्रैंब्고 Supply to Kelly維 जिसको कि शुजी की बात हो रही है तो यह आपका वहुरी सत्री इसी में प्रदान कैसी तो नीले इस अब नील कंठ यहाँ पर मैं आपको option इसलिए दिया हूँ क्योंकि नील कंठ में आधित ज्यादा तरलोग क्या होता है लगा किया जाते है कर्मधारे समास लेकिन यह कर्मधारे समास नहीं है नीला है कंठ जिसका यहाँ पर कंठ की विशेष्टा भली बताया जारे नीला लेक आपका यह क्या हो जाएगा बहुबरी समास के अंदर आएगा कभी-कभी इसको लोग अपवाद भी बोलते हैं तो यह बहुत इंपोर्टन इसको याद रखिएगा इसी तरह लंबोदर लंबा है उधर जिसको गड़ेश जी बोलते हैं यह भी आपका क्या होगा बहुबरी यह बहुत ज्यादा कई के किताबों में आपका बहुबरी में दिखा गया है और बहुत सारी किताब देख़िए यहाँ पर मेंने यहां पर भी आपको साथ बताया होगा बहुबरी है यह पीतांबर वाला option होता है तो बहुबरी या करमधारे में से कोई एक ही option होता है तो यह चीज़ हमेशा दिमाग में रखिएगा तो यह होगे 6 के 6 समास तो बताइए सब आप सब को clear है मज़ा आ गया ना 6 के सब समास पढ़ने में